इसको कुरोना कर्फ्यू का नाम दिया गया है और ये 6 बजे सुबह, 7 मई से 6 बजे सुबह तक 17 मई तक ये रहेगा 7 मई से 17 मई तक सुबह 6 बजे से सुबह 6 बजे तक इसमें कुछ जो डिसिजन्स गौर्मेंट द्वारा लिया गया है कि कहीं पे भी 5 से जादे लोग इकत्रित नहीं हो सकते हैं अगर ऐसी इस्तिती होती है तो उनके खिलाफ जो भी करवाई है वो अमल में लाई देएगी एक असमेंजस खिस्तिती यह थी कि जो पहले से शादियां जिनकी पर्मिशन्स हो गई हैं उनके बारे में क्या रहेगा मैं बताना चाहता हूँ कि जो शादियां पहले से ही हमारे पास से पर्मिशन्स दी गई हैं 20 लोगों की जो permissions दी गई हैं वो यथा as it is रहेगा और लोग अपनी जो शादियां हैं जो उनका date decided है वहां पर 20 लोगों के साथ कर सकते हैं इसके अलावा जो government और private offices हैं establishments हैं कुछ exceptions रखे गए हैं वो मैं अभी बाद में बता दूँगा government और private offices सारे के सारे 7 मई से 17 मई तक close रहेंगे इसके अलावा educational training coaching institutions 31 मई तक के लिए बंद किये गया हैं तो ये clarity आप लोगों के माद्याम से लोगों के बीच में भी होनी चाहिए हैं इसके अलावा cinema halls, malls, market complexes, bazaar, gymnasium, sport complexes, swimming pools, entertainment park, theater, auditorium, assembly halls ये सारे बंद कर दिये गये हैं कुछ exception रखा गया है जो मैं बाद में आपको बताऊंगा liquor shop, wends, ahata, bar ये close कर दिये गये हैं 7 मई से लेके 17 मई तक के लिए में भी health institutions है चाहे private हो, government के हो खुले रहेंगे और इन में जो लोग कारे रत हैं अपना कारे जो है सुचार रूप से कर सकते हैं financial sector के लिए पहले ही आदेश आ चुके हैं सुबर दस बज़े से दो बज़े तक जो बैंक से हमारे खुले रहेंगे सुबर दस बज़े से दो बज़े तक इसके अलावा जो essential utilities हैं जैसे हमारे postal services हो गई water sanitation waste management का काम हो गया इसके अलावा जो हमारा petrol pumps होगा रहे हैं यह सारे के सारे इसेंशल पब्लिक यूटिलिटी में आएंगे यह खुले रहेंगे इसके अलावा जो बजार हमने पहले बता दिया कि बजार बंद रहेंगी सात मई से सत्रह मई तक exception क्या क्या होगा इसमें जो सुबर छे बज़े से शाम के छे बज़े तक खुला रहेगा वह यह है राशन शॉप इंक्लूडिंग पीडियस चाहे वो नेवर हुड में हो रो लुकर के सीड के fertilizer के और पेस्टीसाइड के यह जो दुकाने हैं यह खुली रहेंगी आपकी सात मई से सत्रह मई तक तो बेसकरी फ्राइडे तक मंडे से फ्राइडे तक सिर्फ यही दुकाने हैं जो खुले रहेंगी सुबर 6वे से शाम के 6वे तक ट्रांस्पोर्टेशन को लेकर सरकार दोरा यह फैसला लिया गया है कि जो हमारा पुब्लिक ट्रांस्पोर्ट है चाहे इंटरस्टेट हो या इंटरस्टेट हो 50% कैपसिटी के साथ कार्य करेंगे इसके लावा जो एग्रिकल्चरल, होटी कल्चर और एनिवल हजबन्टी रिलेटेड एक्टिविटीज हैं पहले भी हमने जारी रखा था इस आदेश के माध्यम से भी हम जारी रखेंगे इंडस्ट्रीज को जो एसेंशल इंडस्ट्रीज थी हमारी जो चल रही थी पहले भी हमने जारी रखा था अभी भी ये जारी रहेंगे इंटर स्टेट मुवमेंट के लिए जो पिछला हमने और निगाला था वो एस इटी चलेगा उसमें दो-तीन हमने कंडिशन्स लगाई थी जो सरकार द्वारा हमें निर्देशित किया गया था पहला की जो लोग डिरेक्टली आना चाहते हैं अगर उनके अंदर उनके पास बहत्तर घंटे का अटी पी से आ तो डिरेक्ट एंट्री कर लेंगे अगर नहीं है तो आने के बाद वो साथ दिन के लिए होंग कॉरेंटीन होंगे और उसके बाद उन्हें टेस्ट करवाना प कहrias को पी सब्सक्र दिमाम कर दोर्चे आना काुंगे जसलिए हैं छिए सिय늬 क stereotype का क्या हो द Зबस्दह कचे सिय को व्यां कवर्णक कर दोगगे व्यां कि अदिए किसे तिमा झाना उनके है एले चल्यां को उनका हैं और खे जोर्ल्यार भाद़िस्ज़वरनी और यह काल यह